पिछले वीडियो में हम अपना जो इकोलॉजी थी उसके बेसिक चीज़ें देख चुके थे, खासकर जैसे इकोलॉजी क्या होती है, उसको किसने क्या टर्म बोला इकोलॉजी के लिए, इथोलॉजी है मतलब हेक्सकोलॉजी है, बायोसिनोसिस है, इस टाइप की जो बेसिक टर्मिनोलॉजी है उसे देख चुके थे। इसके साथ में इकोलॉजी से रिलेटेड यानी कि जो अपना एनवायरनमेंट है, एनवायरनमेंट से रिलेटेड जो अपने बायोटिक और अबायोटिक कंपोनेंट्स थे उन्हें देख चुके थे। अब अपना यहाँ उससे अगला जो आएगा, जो आगे की चीज़ें हैं उन्हें डिस्कस कर लेंगे। खासकर जो अपना ऑर्गेनिज्म है, मतलब जो अपना इकोलॉजी जो चलती है वो किस लेवल पे चलती है कि अपना पहले तो एक सिंगल इंडिविजुअल लेते हैं जिसे अपन ऑर्गेनिज्म बोलते हैं। अगर अपन एक ऑर्गेनिज्म को पकड़ के उसका एनवायरनमेंट के साथ किस टाइप से रिलेशन है, इंटरेक्शन किस टाइप से करते हैं, तो किस टाइप से ये इंटरेक्ट कर रहा है, अगर उसकी स्टडी की जाए तो उसे क्या बोलते थे, ऑटेकोलॉजी है। फिर हम एक ऑर्गेनिज्म ना लेकर के उसकी एक पूरी पूरी पॉपुलेशन ले ले, जैसे कि ह्यूमन बीइंग, ह्यूमन बीइंग इंसान जो अपना इंसान है, ह्यूमन बीइंग है, वो एनवायरनमेंट के साथ कैसे इंटरेक्ट कर रहा है, पॉजिटिव नेगेटिव जो भी है वाट एवर, बट वो कैसे इंटरेक्ट कर रहा है, तो उसकी स्टडी को हम फिर ये बोलेंगे पॉपुलेशन इकोलॉजी। फिर क्योंकि पॉपुलेशन इंसानों की है, फिर उसमें कुत्तों की ले लेंगे, घोड़ों की ले लेंगे, बर्ड्स की ले लेंगे, स्नैक की ले लेंगे, तो इस टाइप की डिफरेंट टाइप की पॉपुलेशन जो है वो मिल करके बनती है कम्युनिटी। तो बाद में इसके फेज में आती है कम्युनिटी इकोलॉजी, खासकर जैसे फॉरेस्ट कम्युनिटी इकोलॉजी है। तो अब कम्युनिटी इकोलॉजी के साथ क्या है कि कम्युनिटी इकोलॉजी आईएफएस वालों को तो स्टडी करनी होती है, लेकिन यहाँ अपने सिलेबस में इस टाइप का कुछ मेंशन है नहीं। और अगर आपका एनवायरमेंटल साइंस ऑप्शनल है तो वहाँ पर आपको कम्युनिटी इकोलॉजी थोड़ा देख लेना है। कम्युनिटी इकोलॉजी में बहुत कुछ नहीं है, जो बेसिक टर्मिनोलॉजी होती है कम्युनिटी की, जैसे बायोसिनोसिस टाइप के जो छोटे छोटे टर्म आएंगे उनके, वो टर्म को ध्यान देना और काम हो जाता है। फिर कम्युनिटी, बहुत सारी कम्युनिटी तो हो गई लिविंग थिंग, और उसके साथ जो अबायोटिक कंपोनेंट है उनको मिला करके जो सिस्टम बनता है उसे बोलते हैं फिर इकोसिस्टम, और इकोसिस्टम से आगे चलते हैं बायोम। तो यहाँ इकोसिस्टम और बायोम लेवल पे हमें इकोलॉजिकल स्टडी तो नहीं करनी होती है, लेकिन जो बेसिक चीज़ें चल रही होती हैं कि इकोसिस्टम में पिरामिड है, एनर्जी कैसे मूव कर रही है, फूड चेन फूड वेब जो है, इन चीज़ों को देखना होता है। तो यहाँ एक एक करके देखेंगे। खासकर अपना जो इंटरेस्ट है वो है ऑर्गेनिज्म और पॉपुलेशन लेवल पे, जहाँ अपन ऑर्गेनिज्म की स्टडी है जिसे बोलेंगे ऑटेकोलॉजी और पॉपुलेशन इकोलॉजी। तो पहले अपन ऑटेकोलॉजी देख लेते हैं। ऑटेकोलॉजी की बात की जाए तो यहाँ आपने बेसिकली तीन टर्म को स्टडी करना होता है, जिसमें एक है इकार्ड, दूसरा है इकोटाइप और तीसरा है इको स्पीसीज। अब इसे आप कैसे समझेंगे? मान लो चार भाई थे, चारों जयपुर में रहते थे।
ठीक है, एक को क्या किया जाता है, चारों एक साथ थे, बड़े हुए, टेंथ क्लास तक साथ में रहे। एक को आर्मी में जॉब दे दी जाती है और उसे अगले पंद्रह साल जो चाइनीज़ बॉर्डर है उस पर छोड़ दिया जाता है। कहाँ? उत्तराखंड या हिमाचल की जो पहाड़ी में है, ट्रांस हिमालय वाले रीजन में, उसमें छोड़ दिया जाता है। तो अब ये जो भाई है जो यहाँ पर गया, क्योंकि ये चारों एक साथ एक ही जीनोटाइप है तो सबकी हाइट बिल्कुल एक होगी। लेकिन ये जो बॉर्डर पे गया है, क्योंकि बॉर्डर जो है वो काफ़ी हाइट पे है, जो ट्रांस हिमालयन रीजन है वो काफ़ी हाइट पे है, लद्दाख वाले रीजन में अगर पोस्टिंग है तो काफ़ी हाइट पे है। हाइट पे क्या होता है कि एयर में ऑक्सीजन कम होती है, तो उसके हिसाब से जो बॉडी है वो अडेप्ट करती है। और हमारे जो ब्लड में जो आरबीसी है, नंबर ऑफ ब्लड, जो आरबीसी रेड ब्लड कार्पसल्स, तो आरबीसी का जो नंबर है वो बढ़ जाएगा। तो जो बंदा जयपुर में है उसकी में वही रहेगी जो जयपुर के हिसाब से नॉर्मल है, लेकिन जयपुर के कंपेयर में इसकी जो लद्दाख वाले की है उसका जो नंबर होगा वो लगभग डबल या ट्रिपल हो जाएगा। तो ये जो लद्दाख में पहुंचा है, अगर ये बाई चांस यहाँ पर अगर इसके बच्चे होंगे तो जब बच्चे अगर जयपुर में रहेंगे तो उसके भी नॉर्मल ही होंगे, जयपुर वालों के हिसाब से होंगे, वो लद्दाख के हिसाब से नहीं होगा। लेकिन ये क्योंकि लद्दाख में है तब तक यहाँ लद्दाख के हिसाब से इसके कैरेक्टर होंगे। अब वहाँ से सपोज रिटायर होकर के जयपुर में वापस आ जाता है तो फिर वो धीरे धीरे करके जयपुर के हिसाब से लोकलाइज हो जाएगा, मतलब फिर वो एडजस्ट हो जाएगा। तो ये जैसे कि अपनी कम्युनिटी है, यहाँ की कोई स्पीसीज यहाँ मूव करके गई तो वो वहाँ के लोकल इन्वायरमेंट के हिसाब से उसकी फिजियोलॉजी में चेंज आए। ये जो चेंज है वो केवल इंड्यूस्ड है, इन्वायरमेंटली इंड्यूस्ड है, यानी कि एडजस्टमेंट जो हुआ वो टेम्परेरी है, वो फिजियोलॉजी में हुआ लेकिन जेनेटिक्स में नहीं पहुंचा। तो इसे बोलते हैं ई कार्ड। ई कार्ड का मतलब कैसे, जैसे ये जयपुर का ई कार्ड है, ये भोपाल का ई कार्ड है, ये लद्दाख का ई कार्ड है। ये पूरी एक ही स्पीसीज है, लेकिन एक ही स्पीसीज एरिया के हिसाब से थोड़ी एडजस्टेड है। अगर यही वेरिएशन उनकी जेनेटिक्स में आ गया तब उसे बोलते हैं इको टाइप। आप लोगों को मालूम होगा कि जो पहाड़ी लोग हैं उनकी हाइट थोड़ी छोटी होती है, तिब्बतियों की भी हाइट है थोड़ी छोटी होती है। अपने यहीं देख लो, जो हिमाचल वाले हैं, उत्तराखंड वाले हैं, तो जो पहाड़ी है उनकी हाइट है वो थोड़ी छोटी होती है। अब छोटी हाइट है तो ऐसा तो नहीं कि पहाड़ी वहाँ पर आज ही पहुँचे हैं या दस साल पहले पहुँचे हैं, कभी ना कभी तो वो पूरे नॉर्थ इंडियन प्लेन में ही रहे होंगे। नॉर्थ इंडियन प्लेन से वो पहाड़ों की तरफ मूव कर गए और पहाड़ पहाड़ों में उन्होंने अपने घर बना लिए। तो उन वो जो लोग थे वो पहाड़ों में गए और वहाँ के हिसाब से एडजस्टेड हो गए, वहाँ के हिसाब से सेटल हो गए। तो ये जो पहले वो कभी इको ई कार्ड बने होंगे, मतलब जो अडेप्टेशन थे तो पहले उनकी फिजियोलॉजी में आए होंगे, लेकिन लंबे टाइम तक जब रहे तो धीरे धीरे करके वो जो अडेप्टेशन थे उनके, वो उनकी जीनोटाइप में चले गए, उनके जीन में चले गए। इसका रिजल्ट हुआ कि अब वो जो आज अडेप्टेशन थे वो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को ट्रांसफ़र होने लगे। तो अब जो पहाड़ी है वो चाहे जॉब के लिए यहाँ जयपुर में रहने लगे, लेकिन उसके जो बच्चे होते हैं वो जयपुर के हिसाब के लंबे हाइट के नहीं होते हैं, वो पहाड़ी है तो उसकी हाइट भी छोटी ही रहती है। तो जब केवल फिजियोलॉजिकल अडेप्टेशन हुए हैं तो उसे इकार्ड बोलते हैं, और जब उनमें जेनेटिकल हो जाता है तो इको टाइप। तो इसका मतलब क्या हुआ, जैसे ये अपनी पूरी टोटल इंडिया की पॉपुलेशन है, ये उत्तराखंड वालों का अलग इको टाइप है, जयपुर वालों का अलग इको टाइप है, साउथ इंडियन का अलग इको टाइप है। कलर के हिसाब से देख लो, हिमाचल वाले थोड़े ज़्यादा गोरे होते हैं, अपने यहाँ के थोड़े ठीक ठाक हैं, साउथ वाले थोड़े हल्के डार्क कलर के हो गए। तो ये एक टाइप से लोकल एनवायरनमेंट के हिसाब से जो अडेप्टेशन था वो परमानेंट टाइप का हो गया। लेकिन अभी तक जो भी हुआ इनके जीनोटाइप में, लेकिन इसका मतलब ये नहीं हुआ कि आपस में इंटरब्रीड नहीं कर सकते हैं। नॉर्थ इंडिया वाला साउथ इंडिया वाले से शादी कर सकता है और उनकी जो फर्टाइल ऑफ स्प्रिंग पैदा करेंगे, मतलब जो बच्चे पैदा कर सकते हैं वो, और बच्चे भी आगे की पीढ़ी पैदा कर सकते हैं, मतलब जो ऑफ स्प्रिंग है, जो नई जनरेशन है वो फर्टाइल है, इनफर्टाइल नहीं है, वो आपस में इंटरब्रीड कर सकते हैं। इको टाइप में जैसे यूरोपियन है और अपने इंडियन ले लो, अफ्रीकन है, ये आपस में क्रॉसिंग हो सकती है इनकी। लेकिन अगर यही वेरिएशन एक अलग ही लेवल पर पहुँच जाए, इतने हाई लेवल पर चला जाए कि आपस में ब्रीडिंग ही ना कर सकें, तब हम बोल देते हैं कि एक टाइप से ये एक अलग ही स्पीसीज हो गई, उसे बोला जाता है इको स्पीसीज। इसका एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, आपने देखा होगा, एक तो होता है अपने पास गोभी का फूल और दूसरा होता है वो पत्ता गोभी, मतलब फूल गोभी और पत्ता गोभी। ये दोनों कभी एक ही प्लांट के होंगे, एक ही प्लांट या एक ही पेरेंट से डेवलप हुए, लेकिन ये एक दूसरे से दूर होते होते इतने दूर हो गए कि अब आपस में बीच में क्रॉसिंग भी नहीं कर सकते। और अगर तुम ज़बरदस्ती क्रॉसिंग करवा दोगे तो जो नई जनरेशन होगी या तो वो पैदा ही नहीं होती है, या हो गई तो वो आगे कुछ पैदा कर नहीं सकती, वो इनफर्टाइल होती है। ये तीन टर्म है। अब ये जो इको स्पीसीज है ये कैसे डेवलप होती है, ये अपने लिए होता है। तो इसको हम बोलते हैं स्पीसीएशन। स्पीसीएशन का मतलब कि कोई स्पीसीज कैसे बनती है। यहाँ पर भी तो टर्म जुड़ा है स्पीसीज, इको स्पीसीज, यानी कि वो स्पीसीज जो इन्वायरमेंट के हिसाब से अडॉप्ट कर चुकी है। तो यहाँ देखना है अपन को स्पीसीएशन। अब स्पीसीएशन दो टाइप के होते हैं, एक होता है एलोपेट्रिक और दूसरा होता है सिम्पेट्रिक। एलोपेट्रिक मतलब अलग अलग, सिम्पेट्रिक मतलब साथ साथ।
एलोपेट्रिक कैसे? मान के चलो सभी की सभी पूरी पॉपुलेशन एक साथ थी। आप लोगों ने कभी पढ़ा होगा प्लेट टेक्टोनिक जैसी चीज़ें पढ़ी होंगी ज्योग्राफी में। यहाँ पर मान लो प्लेट टेक्टोनिक की वजह से कोई पहाड़ी खड़ी हो गई, या एकदम कोई अचानक से कोई नदी निकल जाती है, धीरे धीरे बनती है लेकिन वो नदी निकलती है, और इसकी वजह से इस साइड की जो है पॉपुलेशन और इस साइड की पॉपुलेशन है वो आपस में बट जाती है। जैसे कि यहाँ पर एक बीच में पहाड़ी खड़ी हो गई प्लेट टेक्टोनिक की वजह से। तो पहले क्या हो रहा था कि कोई अगर वेरिएशन इस पेड़ में आया तो क्योंकि क्रॉसिंग हो गई तो ये सब के सब इधर आपस में आसानी से जा रहे थे, तो अगर किसी एक पेड़ में वेरिएशन आया तो वो वेरिएशन परमानेंट नहीं रह पाता था क्योंकि दूसरे पेड़ों से मिला देते थे। तो इस टाइप से या तो वेरिएशन सब में ही हो रहा है धीरे धीरे करके या किसी में अकेला, कहने का मतलब वो वेरिएशन इंडिपेंडेंटली मूव नहीं कर पा रहा है, वो आपस में मिल जाते थे सब कुछ। जब ये पहाड़ी ने उनके बीच में एकदम आ गई तो उससे क्या होगा, मौसम थोड़ा बहुत चेंज होगा, दोनों साइड में वेरिएशन होगा। सपोज इधर से बारिश आती होगी, ये इसे अच्छी मॉइस्चर मिल रही है, इसे कम मिल पा रही है, तो इसमें जो अडेप्टेशन होगा, अब ये क्या हो पा रहा है कि इसके जो पोलन ग्रेन थे वो पहाड़ी को क्रॉस करके इधर नहीं आ पा रहे होंगे और इसके इधर नहीं आ पा रहे होंगे। इससे क्या होगा कि इसके वेरिएशन जो होंगे वो इधर ही रहेंगे, इसके वेरिएशन जो होंगे वो इधर ही रहेंगे, एक दूसरे के वेरिएशन ज़्यादा मूव नहीं कर पाएंगे। इस वजह से ये दोनों स्पीसीज एक टाइम के बाद अपने वेरिएशन के साथ, सिस्टम के साथ अलग-अलग चलेंगे और एक अलग ही बन जाएंगे। ये बिल्कुल ऐसे समझ लो कि जैसे एक फैमिली होती है किसी राजा की, एक इंडिया में रह गई, दूसरी यूरोप में भेज दो, दोनों के बीच में वेरिएशन हो गया, फिर वो भले ही लंबे चले लेकिन दोनों ही बिल्कुल अलग दुनिया में चली जाती हैं, दोनों का डेवलपमेंट फेज बिल्कुल अलग चला जाता है। तो क्योंकि इन दोनों का डेवलपमेंट अलग-अलग हुआ है इसलिए इसे बोलते हैं एलोपैट्रिक स्पीशीशन, मतलब अलग-अलग। तो ये किससे हो गई, कोई जियोग्राफिकल बैरियर, मतलब पहाड़ी हो सकती है, नदी हो सकती है, या प्लेट टेक्टोनिक में, प्लेट टेक्टोनिक से जैसे ऑस्ट्रेलिया है वो अपने अफ्रीकन जो है अफ्रीका है, इंडियन पेनिनसुला है, उससे कट के अलग चला गया। इसी टाइप से दूसरा डेवलपमेंट होता है, इसे बोलते हैं सिम्पैट्रिक। सिम्पैट्रिक का मतलब साथ साथ। इसमें क्या है कि कोई म्यूटेशन हुआ और म्यूटेशन दूसरों को ट्रांसफ़र नहीं हो पाया, तो इसमें ये स्पीसीज है वो साथ में ही रहेंगी, सबके सब साथ में ही है, लेकिन फिर भी इनमें वेरिएशन हो गया और धीरे धीरे ये वेरिएशन इतना बढ़ गया कि बीच में एक अलग ही स्पीसीज निकल आई। तो इस टाइप से दो टाइप का स्पीसीशन होता है, एक है एलोपैट्रिक और दूसरा है सिम्पैट्रिक। अब इस टाइप से अपने तीन टर्म हो गए, एक है इकार्ड, दूसरा इकोटाइप और तीसरा इको स्पीसीज। इसके साथ साथ कई बार आपको दो टर्म और मिलने को आते हैं, इनमें एक है होम रेंज और टेरिटरी, और दूसरा जो टर्म है जो पॉपुलर है वो है निच।
इकोलॉजिकल निच। तो पहले होम रेंज को समझते हैं। अक्सर लोगों को कन्फ्यूजन हो जाता है टेरिटरी और होम रेंज में। देखो टेरिटरी का मतलब क्या है, जैसे अपन बोलते हैं कि इंडियन टेरिटरी, कई बार आप जैसे मैप पढ़ोगे तो इंडिया का ये मैप बना होगा और उस पर लिखा होगा ट्वेल्व नॉटिकल माइल तक, मतलब ये ट्वेल्व नॉटिकल माइल तक ये इंडियन टेरिटरी है, इसमें इंडिया के पूरे के लॉ एंड ऑर्डर फॉलो होते हैं। तो अगर एनिमल के बारे में बात की जाए, मतलब यहाँ पर किसकी अथॉरिटी है, पूरी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की पूरी टोटल अथॉरिटी है यहाँ पर। यहाँ पर कोई बाहर का कंट्री नहीं आ सकता, मतलब ये इस पे अपना पूरा राज्य है, एक छत्र साम्राज्य है। तो जो टेरिटरी टर्म होता है उसका मतलब होता है कि वो एरिया जिसमें कोई एनिमल जो है वो रहता है, जैसे कि कोई छोटा सा एरिया, ये जो एरिया है इस पे अगर सपोज ये लायन का एरिया या टाइगर का एरिया है तो इस पे केवल अकेला वो जो टाइगर है वही रहेगा, वो किसी दूसरे मेल टाइगर को उस एरिया में घुसने नहीं देगा। ये एरिया से टेरिटरी क्यों चाहिए होता है, उसे अपने परिवार को ग्रोथ करने के लिए शांति से रह सके। जैसे टेरिटरी मतलब जैसे आपकी, आपका घर, आपका जो घर है वो आपकी टेरिटरी है, जिसमें आप अपने घर में किसी बाहर वाले को इंटर करने की परमिशन नहीं है। मतलब एक ही टाइप का ऑर्गेनिज्म, अगर ये टाइगर है तो ये इसकी टेरिटरी दूसरे टाइगर से ओवरलैप नहीं हो सकती है। तो टेरिटरी मतलब वो उसका घर जहाँ पर उसकी टोटल सॉवरेन अथॉरिटी है, उसे अपने घर को बढ़ाने के लिए, आराम से रहने के लिए टेरिटरी चाहिए होती है। लेकिन दूसरा टर्म होता है वो है होम रेंज। देखो रेंज मतलब रेंजर, रेंजर घूमता फिरता रहता है, ये बोलते हैं घरेलू रेंज, मतलब अपने घर की पहुंच। तो क्या होता है, सुबह शाम ये तफरी मारने के लिए निकला और ऐसे घूम घूम के चला, तो ये बाथरूम वगैरह करके मार्किंग कर देते हैं, सूंघते रहते हैं कि कहीं कोई दूसरा टाइगर तो नहीं आ गया। तो इस टाइप से ये एक मार्किंग कर देते हैं। तो ये इनकी है, ये है होम रेंज, मतलब इनकी घर की रेंज है, ये वो रेंज है जिसमें ये अक्सर घूमता रहता है। तो रेंज जो है, क्योंकि एक टाइगर है वो घूम आया, ये मान के चलो ये इधर तफरी मार रहा था, तब तक दूसरा टाइगर इसकी रेंज में घुस आया और वो अपनी बाउंड्री बना करके चला गया। फिर ये घूम के आएगा तब उसे टेंशन हो जाएगी, तो फिर ये उसकी बाउंड्री को मिटा लेगा और अपनी फिर बना के आएगा, जैसे कुत्तों के एरिया होते हैं वैसे। तो यहाँ आपको कन्फ्यूजन क्या होता है कि बड़ी क्या है, होम रेंज बड़ी है, टेरिटरी बड़ी है। देखो टेरिटरी मतलब मैंने जैसे बोला गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की टेरिटरी, तो टेरिटरी पे इसका सॉवरेन राइट होता है। एक देश की टेरिटरी दूसरे देश की टेरिटरी से ओवरलैप नहीं हो सकती। वैसे ही एक एनिमल की टेरिटरी दूसरे एनिमल की टेरिटरी से ओवरलैप नहीं हो सकती। ये एनिमल की जब मैं बात कर रहा हूँ तो ये सेम एनिमल की है, एक टाइगर की दूसरे टाइगर से नहीं होगी। एक मतलब जो अपना कुत्ता मान लो, डॉग मान लो, या अपना जैसे लेपर्ड मान लो, तो एक लेपर्ड की टेरिटरी दूसरे लेपर्ड से ओवरलैप नहीं होगी।
लेकिन अगर अलग अलग ले लो तो जैसे कौए की कबूतर से ओवरलैप हो सकती है, उससे उन्हें फ़र्क नहीं पड़ता है। बस एक ऑर्गेनिज्म का सेम स्पीसीज के दूसरे ऑर्गेनिज्म में टेरिटरी जो है वो ओवरलैप नहीं होगी। दूसरा होम रेंज है, ये ओवरलैप हो सकती है। तो ये टेरिटरी और होम रेंज का जो कॉन्सेप्ट है इसे ध्यान रखना है। इसमें नेक्स्ट जो आता है अपना वो है अपनी इकोलॉजिकल निच, या जस्ट सिंपल बोल देते हैं निच। पहले तो ये याद रखो कि निच किसने दिया, इसे दिया था ग्रिनेल ने। ये ग्रिनेल टर्म खासकर उन्हें याद रखना है जिसका, जिनका ये इन्वायरमेंटल साइंस ऑप्शनल है, उन्हें तो ये रखना ही रखना है, क्योंकि उनके बहुत सारे क्वेश्चन ये साइंटिफिक नेम किसने क्या बोला वो है। अब इकोलॉजिकल निच होता क्या है कि आप जो अपना इकोसिस्टम होता है, हर ऑर्गेनिज्म उस इकोसिस्टम में कोई ना कोई काम कर रहा होता है, कोई ना कोई उसका फंक्शन होता है। तो जैसे कि इसे समझ लो कि आपके राजस्थान का कोई इकोसिस्टम है, उस इकोसिस्टम में ये जो गोबरेला है इसका काम क्या है, ये कहीं भी गोबर मिलता है उसको ऐसे गोल गोल बना करके घर अपने लेके चला जाता है। तो ये गोबरेला का इस पूरे के पूरे जो राजस्थान का जो इकोसिस्टम है उसमें, या इंडियन इकोसिस्टम या नॉर्थ इंडियन इकोसिस्टम है, उसमें ये गोबरेला का एक पर्टिकुलर काम है। ये पर्टिकुलर काम यही करता है और कोई नहीं करेगा। तो एक इकोसिस्टम में एक एनिमल का पर्टिकुलर काम डिसाइडेड है और वो काम केवल वही एनिमल करेगा। इसे अपन बोलते हैं इकोलॉजिकल निच, यानी कि उसका क्या ऑक्यूपेशन है उस इकोसिस्टम में। ऐसा हो सकता है कि जो अफ्रीका का इकोसिस्टम है उसमें एक गोबरेला नहीं होगा, इसकी जगह कोई दूसरा एनिमल होगा जो ये गो, गोबर जो पड़ा होता है इकोसिस्टम में, जो बदबू मारेगा, उसे ठिकाने लगाने का काम कर रहा होगा। तो जो दूसरा एनिमल होगा तो उसे हम बोल सकते हैं कि ये इकोलॉजिकल इक्विवेलेंट है। लेकिन एक सिस्टम में एक आदमी, एक जो गुबरेला का जो काम है, मतलब ये गुबरेला का जो वर्क है, कोई दूसरा एनिमल यहाँ पर काम नहीं कर सकता। मतलब जो इसका काम है वो यही करेगा, इसकी जगह कोई दूसरा इंसेक्ट नहीं करेगा। तो यहाँ पर एक एनिमल का एक पर्टिकुलर रोल होता है और उसे वही करेगा, कोई दूसरा नहीं करेगा। अब अपना ऑटेकोलॉजी के बाद आएगा पॉपुलेशन। इंडिविजुअल ख़त्म हो गया तो फिर इंडिविजुअल का जो ग्रुप है वो अपनी पॉपुलेशन है। अब पॉपुलेशन की जब बात करेंगे तो पहली तो बात आता है डेंसिटी का, मतलब कि नंबर ऑफ इंडिविजुअल पर किसी स्पेसिफिक यूनिट एरिया में, किसी पर्टिकुलर स्पेसिफिक टाइम में। अब पॉपुलेशन इकोलॉजी में अपन क्या स्टडी कर सकते हैं? पॉपुलेशन के कैरेक्टर, मतलब इसकी डेंसिटी कैसी है, पॉपुलेशन इस एरिया में फैली कैसी है। जैसे कि अगर इंसान की बात की जाए तो पहाड़ी एरिया में इनकी डेंसिटी कम होती है, राजस्थान के डेजर्ट में कम है, जबकि जयपुर में ज़्यादा होगी। दूसरा, पॉपुलेशन की जो बर्थ रेट है या डेथ रेट है, इन चीज़ों को देखते हैं। यहाँ ध्यान रखो, बर्थ रेट को बोलते हैं नेटलिटी। याद नहीं होता तो समझ लो कि नए नए आने वाले हैं वो एन से है, मर गए वो एम से है। तो मोर्टेलिटी डेथ रेट होती है, नेटलिटी मतलब न्यू बर्थ रेट और डेथ रेट। दूसरा इनकी लाइफ टेबल, मतलब किस टाइप के लाइफ स्पान है, इनकी एज की क्या स्ट्रक्चर है, ये अपन देखते हैं ना अक्सर जो अपने सेंसस होता है कि बूढ़े इतने हैं, बच्चे इतने हैं और जो ओल्ड एज में इतने पड़े हैं, इनकी स्कैटरिंग, डिस्पर्सन, डेंसिटी, साइज वगैरह, ये सारी जो कैरेक्टर्स हैं पॉपुलेशन की, ये पॉपुलेशन इकोलॉजी में इन्हीं चीज़ों को स्टडी किया जाता है। लेकिन यहाँ अगर अपने मतलब का बात की जाए एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू, तो यहाँ बेसिकली चार पॉइंट हैं जिन्हें ज़्यादा स्टडी किया जाता है। उनमें पहला आता है एज स्ट्रक्चर। एज स्ट्रक्चर के हिसाब से अपनी जो पॉपुलेशन होती है बेसिकली वो तीन टाइप की है। तीन टाइप के मतलब यहाँ पर देखो कि सपोज अपनी ओल्ड एज पॉपुलेशन है वो थोड़ी कम है, उसके कंपेयर में जो रिप्रोडक्टिव फेज में जो पॉपुलेशन है वो उसकी साइज थोड़ा बड़ा है, और जो बिल्कुल जो यंग जनरेशन है, जो अभी छोटे बच्चे हैं, वो ज़्यादा है। तो इस टाइप की पॉपुलेशन जहाँ पर ऊपर से लेकर नीचे तक साइज है वो बढ़ रहा है, या तो आप इसे ऐसे समझ लो कि जो ग्राफ अपन बना रहे हैं वो एज के हिसाब से बना रहे हैं, यहाँ पर रख ली एज और यहाँ पर रख लिया नंबर। तो यहाँ पर जब देखोगे तो ये जो जिनकी ये छोटे हैं मतलब बच्चे हैं उनकी पॉपुलेशन ज़्यादा है, मिडिल वालों की थोड़ी कम है और जो ओल्ड एज वाले हैं उनकी कम है। इसके पीछे रीज़न क्या हो सकता है, या तो पुराने वाले मर ज़्यादा रहे हैं, वो तो ऐसा कम होता है जनरली क्योंकि मेडिकल फैसिलिटी बहुत ज़्यादा है। इस सब के पीछे रीज़न यही होता है क्योंकि पॉपुलेशन जो है वो बूम पे है, वो बूस्ट हो रही है, इन्होंने थोड़ा बढ़ाया और ये ने थोड़ा और बढ़ा दिया, तो नई जनरेशन जो है वो बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ पर एज स्ट्रक्चर में क्या बोल सकते हैं, इस टाइप की जो पॉपुलेशन है इसे बोल सकते हैं, जैसे इंडिया की पॉपुलेशन है जहाँ नई नई पॉपुलेशन बढ़ती चली जा रही है, मतलब अपने यहाँ जो पॉपुलेशन है वो बूम पे है, यानी कि अपनी जो पॉपुलेशन है वो मेजोरिटी क्योंकि सबसे ज़्यादा पार्ट तो यही बना रही है, फिर बची खुची यहाँ बूढ़े तो बहुत कम बना रहे हैं, पंद्रह बीस परसेंट। तो यहाँ की जो पॉपुलेशन है वो एक टाइप से यंग पॉपुलेशन है। तो जो यंग पॉपुलेशन वाले कंट्रीज हैं उनके किस टाइप की जो ग्राफ बनेगा पॉपुलेशन का, यानी कि ये स्ट्रक्चर किस टाइप का बनेगा, ट्रायंगुलर टाइप का बनेगा। दूसरा, ये जो इंसानों के पे ले लो बाद वो पेड़ों पे भी वही लगती है, या फिर जो एनिमल है, कैटल है, उन सब पे वही लगता है। दूसरी जो एज स्ट्रक्चर हो सकती है वो कैसी है कि ठीक है इनसे जो बढ़ी उनने इनसे थोड़ी बहुत पॉपुलेशन बढ़ी, लेकिन इन्होंने काफ़ी रेस्ट्रिक्शन कर ली, चाइना की तरह वन, वन चाइल्ड पॉलिसी अपना ली। तो इससे क्या हुआ कि इनकी पॉपुलेशन में जो बूम था वो नहीं हो पाया। तो इनकी पॉपुलेशन कैसी हो गई है, लगभग ऑलमोस्ट स्टेबल सी हो गई, जितनी इनकी ये जो रिप्रोडक्टिव फेज में उतनी ही ये बच्चे हैं, ऑलमोस्ट दोनों की पॉपुलेशन जो है वो सेम सी हो गई है। तो ये यहाँ बोल सकते हो कि ये पॉपुलेशन है वो स्टेबल हो चुकी है। अब स्टेबल पॉपुलेशन होने का मतलब अपना ये जो एज स्ट्रक्चर का जो ग्राफ है ये कैसा बनेगा, ये बनेगा अपने बेल शेप का, मतलब घंटी के टाइप का।
एक तीसरा है, ये अपन जापानीज को पकड़ लो कि इनके यहाँ क्या है, या जापानीज या इटलीज है, क्योंकि इन्होंने क्या है कि ओल्ड एज पॉपुलेशन तो बहुत ज़्यादा है, इन पर बहुत ज़्यादा कंट्रोल कर दिया। चाइना में भी जैसे हो गया कि वन चाइल्ड पॉलिसी का रिजल्ट हुआ कि ओल्ड एज तो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया और ये वाले हैं ये थोड़े कम हैं, और फिर इनने और भी कम कर पाया, वर्क इतनी आवर है कि टाइम प्रॉपरली नहीं मिल रहा, जो भी अब बहुत सारे कॉजेज हैं जिसमें इनकी जो यंग जनरेशन है वो और भी कम हो गई। सो इनकी जो पॉपुलेशन है वो घटने लगी है, डिक्लाइनिंग पॉपुलेशन। तो इस टाइप से तीन टाइप के पॉपुलेशन के हमें ग्राफ मिल जाते हैं एज स्ट्रक्चर के बेस पे। हमें क्या याद रखना है कि यहाँ पर जहाँ यंग पॉपुलेशन ज़्यादा है यानी कि ग्रोइंग पॉपुलेशन है, इसका जो पिरामिड होता है वो होता है ट्रायंगुलर टाइप का, यानी कि पिरामिड टाइप का। दूसरा होता है घंटी के टाइप का, और तीसरा होता है मटके जैसा, मटके मतलब अपना मटके के टाइप का पॉट। अब अपने जो क्वेश्चन आते हैं वो अक्सर इसी टाइप से पूछ लेते हैं, वो पूछ लेते हैं कि किस टाइप का है। अब जैसे यहाँ पर है bell shape pyramid of age structure जो है, जैसे एमपी का है, ये 2014 में जो पेपर हुआ था, मतलब 14 का एग्जाम है, 15 के दिसंबर में पेपर हुआ था। तो उन्होंने ये पूछा था कि जो बेल शेप की पॉपुलेशन है वो किस टाइप की होती है, किस टाइप का वो इंडिकेट करती है। तो ऑब्वियसली मैंने बोला आपको बेल शेप मतलब ये घंटे की जैसे यही है, अगर आप तो बीच वाली अपनी आ गई, मतलब यहाँ की पॉपुलेशन कैसी है, स्टेबल है। डिक्लाइनिंग में कैसी होगी, घड़े जैसी होगी, और एक्सपेंडिंग है मतलब अपनी ट्रायंगुलर वाली है। तो अपनी आंसर जिसका सी इन्होंने भी दे रखा था। अब एक बार अगर एज स्ट्रक्चर हो गई तो फिर अपना आता है दूसरा सर्वाइवरशिप कर्व, मतलब कोई जैसे अपन बोलते हैं ना कि अपने यहाँ एवरेज लाइफ कितनी है, लाइफ स्पान कैसे बोलते हैं, सत्तर साल है, पैंसठ साल है, तो ये लाइफ स्पान जो होती है उसी टाइप का अपना जो होता है वो है सर्वाइवरशिप कर्व। क्योंकि लाइफ स्पान अपन इंसानों के तो देख सकते हैं, लेकिन बर्ड्स या चाइल्ड वगैरह बहुत सारी चीज़ें हैं, इन सब पे ये चीज़ें नहीं लगती, इतना कैलकुलेट करना पॉसिबल नहीं होता है। तो उन्हें कर्व के थ्रू डिनोट करते हैं। कर्व में क्या दिखाते हैं कि मान लो अगर आज हमने सौ इंसान पैदा किए तो इनकी अगर फाइनल जो एज है सपोज वो हंड्रेड है, तो इनकी डेथ का पैटर्न कैसा होगा। अगर इंसान की बात की जाए तो अगर आज सौ हुए हैं तो ये ज़्यादातर मेजोरिटी है वो डेथ बहुत कम की होगी और ज़्यादातर अपनी लंबी आयु जिएंगे और सब सबके सब एकदम लास्ट में इनकी डेथ होती है सबके सब की। दूसरी, अगर बर्ड्स ये जो पेड़ पौधों की बात कर ली जाए तो इनकी बात की जाए तो ये स्टार्टिंग में जब पैदा होते हैं तो ये हज़ारों लाखों की तादाद में बीज लगाते हैं, तो इनकी जो नई जनरेशन है वो हज़ारों लाखों की तादाद में आती है, लेकिन टाइम के साथ साथ मेजोरिटी की डेथ हो जाती है।
और फिर बाद में इनके बहुत कम बचते हैं और फिर उनकी जो भी लाइफ स्पान हो, हज़ार साल, दो हज़ार साल, लास्ट में उनके बहुत कम पेड़ में। मतलब ये है कि इंसानों के जो है यहाँ जो भी स्टार्टिंग में पैदा हुए मेजोरिटी सर्वाइव करते हैं और सबकी डेथ लास्ट में होती है, जबकि पेड़ों वालों की है या बहुत सारे कैटल इंसेक्ट हैं, ये वो है जिनकी मेजोरिटी जो पैदा होने के बाद ही डेथ कर जाते हैं और फिर जो बचते हैं फिर उनकी डेथ की साइकिल इस टाइप से जाती है। और कुछ ऐसे एनिमल होते हैं जो टाइम के साथ बिल्कुल इस टाइप के कर्व को फॉलो करते हैं। तो यहाँ ये जो कर्व है इनको नंबर दिया जाता है। इसको दिया गया कौन सा, टाइप वन, इसे बोला टाइप टू और इसे बोला टाइप थ्री। यहाँ आपको तीनों ही टाइप को याद रखना और याद रखना है कि इंसानों पे कौन सा लगता है, चिड़िया वगैरह पक्षी वगैरह है मेजोरिटी पे ऐसे लगता है, टाइप टू लगता है और पेड़ वगैरह पे टाइप थ्री लगता है। अब इस पे क्वेश्चन देख लेते हैं। Example of type one type of survivorship, जो टाइप वन टाइप का जो कर्व है वो किस पे फॉलो करता है, तो अपना सीधा सा बर्ड वगैरह पे सेकंड लगता है। यहाँ एक बात और याद रख लो, देखो ये जो है ये किस पे इंसान है, मतलब लार्ज साइज एनिमल, जो लार्ज साइज एनिमल है जैसे कि टाइगर है, एलिफेंट है, इंसान है, तो जो बड़े साइज वाले हैं ना उनके साथ यही होता है कि उनकी पॉपुलेशन स्टार्टिंग में वो जो भी बर्थ हुई वो लाखों तादाद में नहीं होते हैं, एक इंसान के दो या एक ही पैदा होगा, लेकिन जो भी पैदा होंगे वो जिंदा रहते हैं लास्ट तक। एलिफेंट में भी वही होगा, वो दो साल में एक बच्चे को देगा लेकिन वो लास्ट तक बचेगा, पॉसिबिलिटी है कि वो स्टार्टिंग में ना मरे। लेकिन पेड़ जो होते हैं एक पेड़ से हज़ारों लाखों की तादाद में होते हैं लेकिन बचते नहीं हैं। तो ये टाइप वन में आएंगे लार्ज साइज के एनिमल। तो यहाँ पर टाइप वन पूछा था, तो जैसे अपना है एलिफेंट, ठीक है। अब बर्ड्स वगैरह पता है सेकंड में आ जाएगा। ये जो सी टर्टल वगैरह है, ये क्या है सी टर्टल, ये बिल्कुल छोटे वाले में, ये पेड़ों की तरह करते हैं, एकदम पैदा होते हैं लाखों की तादाद में और फिर आधे मर जाते हैं। ये सी टर्टल सॉरी केचुआ, वो कछुआ है, टर्टल जो है वो कछुआ है। कछुआ के केस में भी यही हो जाता है कि उसकी जो है वो बर्ड जैसी जाती है, बहुत ज़्यादा इनकी पॉपुलेशन एकदम नहीं बूम होती है, लेकिन जो भी है वो तीन सौ सालों तक ज़िंदा रह जाते हैं कई बार। तो ये टर्टल भी क्लास सेकंड में आ जाता है। अभी इतना याद नहीं रहता कि कौन सा सेकंड में कौन सा फर्स्ट में, तो हमें जनरली ये याद रहना होता है। पहले में ध्यान रखो कि जो बड़े साइज़ के एनिमल है जैसे कि एलिफेंट है, टाइगर है, इंसान है। सेकंड में अपन रखते हैं छोटे वाले जो अपने लगभग एक फीट या आधा फीट के आसपास के जो एनिमल है उन्हें सेकंड कैटेगरी में रखते हैं। और थर्ड कैटेगरी में रखते हैं वो जो कुछ सेंटीमीटर के हैं जैसे कि सीड वगैरह, बीज वगैरह वाले हैं, तो उन्हें प्लांट को रखा जाता है। कीड़े मकोड़ों को भी अपन थर्ड कैटेगरी में रख लेते हैं क्योंकि वो पैदा तो होते हैं एकदम करोड़ों में, लेकिन जैसी ही गर्मियाँ ख़त्म होती हैं गर्मियों में ही आधे चटक जाते हैं।
इसी को अगर कर्व में बनाया जाए, मतलब कि पॉपुलेशन की जो ग्रोथ है उसको ग्रोथ कर्व बनाया जाए, जैसे कि अभी तो सर्वीवोरशिप है। दूसरा इसमें क्या आता है, ग्रोथ का पैटर्न, कि कोई पॉपुलेशन जो है वो कैसे ग्रोथ करती है। ये थर्ड पॉइंट था एक्चुअली, कि ग्रोथ का पैटर्न या ग्रोथ का बिहेवियर। तो पॉपुलेशन में जो ग्रोथ का बिहेवियर है वो दो टाइप का होता है, मतलब एक व्यू है जिसके हिसाब से ये दो टाइप का होता है। एक कर्व बोलते हैं जैसे जे शेप का बोलते हैं और दूसरा बोलते हैं एस शेप का। जे शेप की जो ग्रोथ होती है वो किसमें होती है, अपने बहुत सारे कीड़े मकोड़ों में, जैसे अपनी जो टिड्डियाँ हैं, या आपने सुना होगा कि जो वो एक होते हैं साइबेरिया में एक होते हैं जो अपने मो, मोरन कुछ समथिंग बोलते हैं उसे, चूहे जैसे होते हैं जो एकदम समुद्र में कूदने लगते हैं, लेमिंग, लेमिंग ऑफ टुंड्रा। तो ये जे शेप में क्या होता है कि एकदम इनकी पॉपुलेशन जो है वो धमाकेदार बढ़ती है, और जो इसका पीक है, मतलब एक एरिया है उसकी कुछ कैरिंग कैपेसिटी है, मतलब वो होल्ड कर सकता है, सौ लोगों को फूड दे सकता है तो वो सौ को ही देगा, एकदम एक हज़ार आ जाएँगे तो फिर वो एक हज़ार एक दिन में खा लेंगे, लेकिन दूसरे दिन पर किसी को खाने को नहीं मिलेगा। तो इनकी पॉपुलेशन एकदम बूम होती है, लेकिन बूम होने के बाद इनकी फिर एकदम क्रैश हो जाती है पॉपुलेशन, क्योंकि इन्हें खाने को नहीं मिलेगा। तो फिर इनकी पॉपुलेशन जो इस टाइप की ग्रोथ करती रहती है बाद में, लेकिन यहाँ इनकी जो पॉपुलेशन है एकदम फटाक से बूम करती है। जैसे चूहा ले लो, तो जो छोटे एनिमल है वो चूहा है, अट्ठाईस दिन बाद फिर अगली जनरेशन आ जाती है। तो अगर उसे फेवरेबल सीजन दे दो चूहों को, तो वो पता पड़ता है कि सिक्स मंथ में ही उनकी लाखों की तादाद में वो बूम कर जाते हैं। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है अपनी जो अभी वो टिड्डियों का जो अटैक हुआ था, तो वो इतनी जल्दी बूम करते हैं, और जैसे ही उनका एकदम पीरियड ये फूड मिलना उन्हें ख़त्म हो गया, जैसे टिड्डियाँ थीं, गर्मियाँ शुरू हो जाएंगी, एकदम खाना उनके लिए ख़त्म हो गया, लाखों की तादाद में मर जाएंगी वो। तो उनका जो कर्व होता है वो ग्रोथ एकदम बूम करती है, उसे बोलते हैं जे शेप कर्व या जे शेप ग्रोथ। इसे कई बार आर आर सिलेक्शन भी आगे अगली स्लाइड में देखेंगे, आर और के का मतलब क्या है। दूसरा होता है एस शेप ग्रोथ, या इसे बोलते हैं सिग्मोइडल ग्रोथ। इस ग्रोथ में क्या होता है, एक पैटर्न होता है जिसमें आप नोट कहीं पढ़ोगे लैग फेज, लॉग फेज और स्टैग्नेंट फेज। इसको बोलते हैं लैग, ये है लॉग और ये स्टैग्नेंट फेज। इसमें क्या होता है कि जैसे पॉपुलेशन है वो पहले कम थी, फिर उसमें थोड़ा बूम आता है, बूम के बाद उस पर क्योंकि जो फैक्टर है वो तो लिमिट में आते ही हैं, तो वो लिमिट में कर रहे हैं, तो धीरे धीरे उसकी जो ग्रोथ रेट है वो गिरने लगती है, और फिर लास्ट में वो जो सिस्टम है, इकोलॉजी की जो कैरिंग कैपेसिटी है उसके हिसाब से वो एडजस्ट हो जाता है और उसकी एक पॉपुलेशन जो है वो एक लिमिट में ही रहती है।
इसे कैसे सबसे बेस्ट एग्जांपल ले लो, जैसे कि टाइगर की पॉपुलेशन, जो लार्ज साइज एनिमल है उनमें ये ज़्यादातर ये एस शेप का ही होता है। एलिफेंट ले लो या टाइगर ले लो, इनके साथ क्या होता है कि अगर इनके पास सिस्टम बहुत बड़ा है और वहाँ पर केवल दो टाइगर हैं तो ये आपस में बहुत जल्दी ब्रीडिंग करके अपनी तेज़ी से पॉपुलेशन को बढ़ाएंगे। लेकिन जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ेगी, इनकी कैरिंग वो मतलब सिस्टम की जो होल्ड करने की क्षमता है वो इन पे स्ट्रेस डालना शुरू करेगी। सपोज एक बहुत बड़ा नेशनल पार्क था जिसमें पहले दो टाइगर थे, उनको कोई कंपटीशन नहीं था, आराम से हंटिंग करते थे। धीरे धीरे उनने पॉपुलेशन बढ़ाई, अब सौ टाइगर आ गए। तो अब उनके पास लिमिटेशन हो गए, क्योंकि सौ टाइगर ज़्यादा शिकार करेंगे तो अब हर एक को आसानी से नहीं मिलेगा। तो इस टाइप से जो स्ट्रेस है वो उन पर स्ट्रेस डालेगा और धीरे धीरे उनकी पॉपुलेशन जो है वो लिमिट में आ जाएगी। तो इस टाइप से लार्ज साइज के जो एनिमल है वो जनरली एस शेप के कर्व को फॉलो करते हैं, इस सिग्मोइडल एस का मतलब। तो यहाँ पर जो पॉपुलेशन ग्रोथ है उसके लिए ये जे और जे शेप और एस शेप के दो टर्म जो आते हैं कर्व वाले। अब इस पर कभी-कभी दो टर्म और आ जाते हैं, इसमें एक होता है के स्पीसीज और दूसरा होता है आर स्पीसीज। अब कई बार ये समझ में नहीं आता है ये के और आर का मतलब क्या है। जैसे मैंने बोला था कि जे शेप कर्व, ये मतलब क्या है, जैसे चूहे का एग्जाम्पल दिया था या टिड्डी का दिया था। इनको क्या होता है कि जैसे चूहे के साथ क्या है कि इनकी पॉपुलेशन बहुत कम रहती है। आपने खेतों में अपने में गेहूं बो दिए, गेहूं थोड़े बड़े हुए तो इन्हीं को एकदम फूड सप्लाई मिली, बूम हुआ, बूम हुआ, इनकी पॉपुलेशन तेज़ी से बढ़ती है, तो पहले एकदम बूम पे पहुंचती है। अब आपने क्या किया कि खेत आपके पक चुके थे, आपने फसल काट दी, इनको एकदम सप्लाई ख़त्म हो गई, तो सप्लाई कम हुई, खाने की कमी पड़ गई, एकदम इनकी पॉपुलेशन कोलैप्स हो जाती है। कोलैप्स होके बिल्कुल नीचे फिर आ जाएगी, क्योंकि बहुत सारे तेज़ी से मरेंगे, हज़ारों की तादाद में चूहे मर जाते हैं, तो एकदम बस्ट हुई। फिर तो इसके बाद फिर बस्ट होगी, फिर नॉर्मलाइज होगी, फिर बूम होगी, फिर बस्ट होगी, फिर बूम होगी, फिर बस्ट होगी। तो जो जे शेप का कर्व करते हैं इनके साथ इसी टाइप का मुद्दा चलता रहता है। तो अब इनमें किन किसमें होता है ये जनरली चूहों में। तो इस टाइप का जो स्पी-, मतलब स्पीसीज हैं जिनमें इस टाइप के बूम और बस्ट का साइकिल चलता रहता है, इन्हें बोलते हैं अपन आर स्पीसीज। अब नाम याद नहीं रहता तो आर का मतलब रैट मतलब चूहा, तो ये चूहा है वो अपनी आर स्पीसीज है। दूसरी ऐसी स्पीसीज जिनका जो अपना ग्रोथ कर्व है, ग्रोथ पैटर्न है, वो किंग के जैसा होता है। के मतलब किंग, मतलब राजा, मतलब इंसान, मतलब बड़े साइज के एनिमल, जिसमें अपना ह्यूमन बीइंग भी है, एलिफेंट है, टाइगर है। इनमें क्या होता है कि एक ग्रोथ होती है जो एक तेज़ी से बढ़ती है। एक टाइम के बाद इनकी पॉपुलेशन है वो स्टेबिलिटी आने लगती है और इनमें इस टाइप की कोलैप्स, बूम और बस्ट जैसी चीज़ें होती नहीं है, वो फिर स्टेबल पॉपुलेशन हो जाती है इनकी। तो इस टाइप की उनकी जो है वो कैरिंग कैपेसिटी के हिसाब से ये जो लिमिट है कि वो उसके हिसाब से चलती है। तो क्योंकि के कैरिंग कैपेसिटी कई बार सी सी से होता है, क्योंकि कैरिंग कैपेसिटी जो है दोनों टर्म सी से होते हैं, ये भी सी से होता है, ये भी, तो याद नहीं होता है। तो क्या याद रख लो, के मतलब किंग, are मतलब रेड, दोनों से याद रह जाता है ये ग्राफ। मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि इस पर क्वेश्चन आते हैं।
यहाँ पर जो आर सिलेक्टेड पॉपुलेशन और के सिलेक्टेड पॉपुलेशन है, इन पर दोनों पे आएँगे। किसने दिया ये आर्थर और विल्सन है, वैसे याद नहीं रखना होता, लेकिन कई बार किस्मत इतनी फूटी होती है, ये भी पूछ लेते हो। अब जैसे यहाँ पर है size of individual in R, ये के सिलेक्टेड स्पीसीज, के सिलेक्टेड स्पीसीज में जो इंडिविजुअल का साइज है वो कैसा होता है, छोटे साइज के, मीडियम साइज के और लार्ज साइज के। तो देखो किंग है बड़े साइज के तो मतलब लार्ज साइज वाले होंगे, छोटे साइज वालों में ये अपना होगा कौन सा, आर सिलेक्शन, चूहा वाला। इसके बाद अपना जो पॉपुलेशन इकोलॉजी है इसमें लास्ट पार्ट आता है वो अपना लाइफ फॉर्म। मैंने कई बार बताया था कि जो अपना रोंकियर का लाइफ फॉर्म है, बहुत सारे लोगों ने कोशिश की, लेकिन आज के टाइम पे जो सबसे फेमस है वो है रोंकियर का। तो सबसे पहले तो समझते हैं कि आखिर ये लाइफ फॉर्म है क्या। हर चीज़, चाहे वो प्लांट हो या एनिमल हो, सभी ये चाहते हैं कि वो अमर हो जाएं, अमरता का वरदान चाहिए। आपने पुराने नाटकों में देखा होगा सबके सब तपस्या करने बैठ जाते थे और भगवान से बोलते थे कि भाई हमें अमर बना दो। तो ये जो अमरता वाला है मतलब सभी का कैरेक्टर है, सभी चाहते हैं कि वो परमानेंट नेचर के हों। अब अगर कोई चीज़ ऐसी है जो अमर नहीं हो सकती है तो फिर वो क्या करें, तो उसका एक सेकंड अल्टरनेटिव मेथड है कि जब वो ऐसी नहीं है कि वो परमानेंट सर्वाइव कर सकती है तो फिर वो दूसरे मेथड अपनाएगी जिसमें पर्पज़ है कि वो रहे ना रहे उसकी अगली जनरेशन आ जाएगी, तो वो अपनी नई जनरेशन लेके आ जाएगी और ये जो जनरेशन है वो उसकी आगे जनरेशन लेके आ जाएगी। तो इस टाइप से ये प्लांट है वो ऑर्गेनिज्म अपनी जनरेशन लेके आएगी, मतलब इसने जो कुछ भी सीखा, जो कुछ भी अडॉप्ट किया या जो भी इसकी नॉलेज है वो अपनी फर्स्ट जनरेशन को दे देगी और फिर ये जनरेशन अपनी अगली जनरेशन को अपने चीज़ें ट्रांसफ़र कर देगी। तो इस टाइप से बोल सकते हैं कि इसका जो नॉलेज है वो इस पे गया और फिर इस पे गया, तो इस टाइप से इसका जो जीनोटाइप है वो एडजस्ट करता रहेगा। जैसे आपके जो ग्रेट ग्रैंडफादर होंगे उनकी जो चीज़ है, जो जीनोटाइप है या उनने जो सिखाया है वो नॉलेज या जो उनका एक्सपीरियंस था या उनका जो जीनोटाइप था वो आप तक है। तो इस टाइप से जो प्लांट्स जो होते हैं उनका एक कैरेक्टर होता है कि अगर वो खुद अमर नहीं हो सकते तो फिर अपनी जनरेशन बढ़ा के अपनी जो पॉपुलेशन है उसे मेंटेन करते रहते हैं और अपनी सिविलाइजेशन या सोसाइटी को अमर, एक टाइप से अमर बना दिया। अमर वैसे नहीं हो सकते तो एक दूसरे को रिप्लेस करके अमर बना दिया, वो ख़त्म नहीं होते हैं। और समय के साथ उनमें जो ज़रूरतें हैं उसके हिसाब से उनमें एडेप्टेशन होते हैं, बदलाव होते हैं। तो ये जो अमरता है ये कैसे आएगी? अब जो पेड़ है, एनिमल तो है नहीं कि अगर कहीं जंगल में आग लग गई तो ये भाग गए।
तो पेड़ों को कुछ ना कुछ टाइप के एडेप्टेशन करने पड़ेंगे, खासकर ये जो नई जनरेशन है उसको बचाए रखने के लिए। तो ये जो नई जनरेशन है वो पेड़ों में किससे होते हैं? वो होते हैं बर्ड्स के थ्रू। ये बर्ड्स क्या हो सकती है? ये हो सकते हैं सीड, या आपने जैसे कोपाइसिंग पढ़ा तो क्या होती है, एपिकॉर्मिक बर्ड के थ्रू होती हैं। तो ये एपिकॉर्मिक बर्ड्स हो सकती हैं या कुछ अदर थिंग्स भी हो सकते हैं। मेन पर्पज़ ये होता है कि वो चीज़ें हैं जिनसे एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन आती है। अब जंगल के साथ क्या इशू है, जैसे कभी सूखा पड़ गया, कभी बाढ़ आ गई, कभी आग लग गई। अगर ये पेड़ अपनी नई जनरेशन को बचा के नहीं रखेगी, अपनी बर्ड्स को बचा के नहीं रखेगी, तो क्या होगा कि ये जो स्पीसीज है अगर आग लग गई, ये जल गई, तो इसकी आगे की जनरेशन ही नहीं, ये खुद भी गया और आगे की पूरी जनरेशन ख़त्म। तो जो जैसे बोला अमरता वाली बात है, तो वैसे यहाँ पर ये प्लांट्स जो हैं इन्होंने अपने आप को इस हिसाब से अडॉप्ट किया है या अपनी बर्ड्स की जो पोजीशन है वो इस हिसाब से एडजस्ट की है जिससे एक टाइप से इनमें अगली जनरेशन को कोई खतरा ना हो। अब वो अगली जनरेशन को खतरा मतलब किस टाइप से करेंगे, जैसे आप मतलब वो इसी हिसाब से समझ लो कि जैसे गरीब आदमी क्या करेगा और अमीर आदमी क्या करेगा। जो पेड़ काफ़ी बड़े हैं, बहुत वेल डेवलप्ड हैं, तो वो अपनी जो बर्ड्स हैं, क्योंकि ये हज़ारों लाखों की तादाद में सीड प्रोड्यूस करते हैं, तो उन्हें पता है कि अगर आग भी लग गई तब भी इनके सीड है उन पर काफ़ी है। जैसे टीक है, टीक अपने सीड को इतना हार्ड बना देता है कि आग भी लग जाए तो तब भी टीक के सीड को कुछ होता नहीं है। तो इस टाइप से जो प्लांट है उनने अपनी बर्ड्स को ऊपर रख लेते हैं, काफ़ी हाइट पे बनी रहती है, उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि ये अपने आप को काफ़ी स्ट्रॉन्ग होल्ड कर रखे हैं। कुछ हैं जो कमज़ोर प्लांट हैं वो इतनी ऊंचाई पे नहीं करते, वो ज़मीन के बगल में ही करते हैं, ज़मीन के पास ही रखते हैं। कुछ जो है वो ज़मीन के अंदर रखते हैं जिनसे अपनी उनकी नई जनरेशन आए, या कुछ है मतलब ये सुपरफिशियल है, ये सरफेस पे हल्के ऊपर, ये सरफेस से हल्के नीचे, और कुछ कुछ ऐसे हैं जो सरफेस में बहुत ज़्यादा नीचे तक हो जाते हैं, जैसे कि ट्यूबर वगैरह है, प्याज वगैरह है, लहसुन है, आलू है, राइजोम है, मतलब जैसे अपना बम्बू है इनमें। तो इस टाइप से जो सीड मतलब जो प्लांट्स हैं उनकी एक कैटेगरी है। तो अब ये प्लांट को कैसे कैटेगराइज किया जाए, इस पर काफ़ी डिस्कशन किए गए। बाद में ये जो रोंकियर का जो था क्लासिफिकेशन, ये काफ़ी फेमस हुआ। इन्होंने ये बोला मतलब यही चीज़ों के बेस पर प्लांट को क्लासीफाई किया। तो इन्होंने उनके पांच ग्रुप बनाए। ये पांचों ग्रुप के नाम याद होना चाहिए आपको। पहला उन्होंने बोला वो है फेनेरोफाइट। मैं ट्राई करूँगा कि इन्हें आपको याद हो जाए आपसे। पहली कैटेगरी है जिन्हें बोलते हैं फेनेरोफाइट। फेनेरोफाइट मतलब वो प्लांट्स जिनकी जो बर्ड है वो काफ़ी हद तक काफ़ी ऊंचाई पे होती है। जैसे कि अपनी ये जो पेड़ हैं, ट्री है, इनके जो फ्रूट होते हैं वो काफ़ी ऊंचाई पे होते हैं, वो ज़मीन के बिल्कुल नज़दीक नहीं होते हैं।
ऐसा क्यों है? क्योंकि ये प्लांट अपने आप को काफ़ी अडेप्ट कर चुके हैं, बहुत ज़्यादा इवॉल्व हो चुके हैं। अब इन्हें ये छोटी मोटी चीज़ों का इतना डर नहीं है। जैसे कि मैंने एग्जांपल बताया टीक, वो इतना डेवलप हो चुका है कि उसने सीढ़ी के ऊपर हार्ड कोट बना लिया। आग लग रही हो, सूखा पड़ रही हो, बाढ़ आ रही हो, टीक को फ़र्क नहीं पड़ता। तो ये जो प्लांट जिनकी जो पेरिनेटिक बॉडीज है, यानी कि जो बड्स हैं, वो काफ़ी ऊंचाई पे होती हैं, इन्हें बोलते हैं फेनेरोफाइट। इस टाइप से रोंकियर ने जो पाँच ग्रुप बनाया उनमें पहला ग्रुप है फेनेरोफाइट। अब याद कैसे होगा? अपने अक्सर जब भी अपन गाँव में शादी वगैरह में भी जाते हैं तो वो ऐसे ही दो पंखे वाला लगा देते हैं, आजकल घरों में भी होता है। एक बड़ा सा फैन आता है ऐसा, वो घूमता है बिल्कुल पूरा हवा हवाई कर देता है माहौल को, और एक बड़ा सा स्टैंड होता है, लगभग आधा एक मीटर का होता है। तो ये क्या अपना ये फैन है, तो ये कौन है? फेनेरोफाइट। दूसरा, ऐसे प्लांट बहुत सारे हैं जिनने, जिनकी इतनी औकात नहीं है कि वो, क्योंकि उनकी साइज ही इतना बड़ा नहीं है, वो उनकी इतनी औकात भी नहीं है, या बोलो कि उन्होंने इतने अपने आप को डेवलप नहीं कर पाया कि वो अपने बर्ड्स को इतनी खुली छूट दे पाए। तो उन्होंने ट्राई किया है कि उनकी जो बर्ड है वो ज़मीन के पास ही रहे, जिससे ये सूखा बाढ़ जिस टाइप के जो एडवर्स वेदर है या एडवर्स जो अदर फैक्टर्स हैं उसमें उनको लॉस कम से कम हो। हो सके जैसे कुछ ने तो है बिल्कुल ज़मीन में सुपरफिशियल, यहाँ पर बिल्कुल ज़मीन पे है, कुछ ऊपर कुछ नीचे, इस टाइप से कर लिया जिससे इन पे इम्पैक्ट कम पड़े, लेकिन फिर भी इनमें कम से कम कुछ तो अडेप्टेशन होगा। अडेप्टेशन कैसा कि अगर सपोज यहाँ पर इनकी बर्ड है तो उस पर उन्होंने इस टाइप से हार्ड कुछ बना रखा होगा जिससे छोटी मोटी फायर का उन पर इम्पैक्ट ना पड़े। तो इनको जो टर्म यूज़ किया जाता है इस टाइप के प्लांट को, उन्हें बोलते हैं कैमियोफाइट, या ऐसे समझ लो कैमिलियन से जुड़े हुए हैं, मतलब जो चमड़ी की तरह ऊपर पड़े हैं, इन्हें कई बार याद नहीं होता तो उन्हें बोलते हैं चमड़ियोफाइट, मतलब जो चमड़े की तरह, जैसे आपकी चमड़ा जो होता है आउटर कवर होती है, तो ये सरफेस पे लगे हुए हैं, तो ये है कैमियोफाइट, ये चेमियोफाइट, चमड़ी, चेमियो। तीसरा, ये कहाँ पर है? अक्सर ऐसे एरिया के प्लांट जहाँ सर्दी बहुत पड़ती है, खासकर बर्फबारी। अब अगर वहाँ पर ही अपने बड़े वाले पेड़ लगा दोगे तो बर्फबारी में उनकी जो बर्ड है वो तो वहीं पर बर्फ़ में जम जाएगी और मर जाएँगी। ये चेमियोफाइट जो चमड़ी वाले हैं उनकी भी ठिठुर जाएगी, चमड़ी में क्रैक आ जाएँगे। तो ऐसे जो कि ठंडे एरिया के हैं, या फिर ऐसे प्लांट जिनकी औकात चेमियोफाइट चमड़ी वालों जितनी भी नहीं है, तो वो क्या करते हैं, अपनी जो पेरिनेटिक बॉडीज़ यानी कि जो बर्ड्स हैं उन्हें ज़मीन के अंदर थोड़ा सब सरफेस तक लेके आ जाते हैं। तो ये है थोड़े गहराई में होते हैं। अब मैंने जैसे बोला कोल्ड एरिया वाले, तो कोल्ड एरिया को क्या बोलते हैं अपन, क्रिप्टो। तो ये है हेमी क्रिप्टोफाइट। ये पूरे क्रिप्टो नहीं है, ये हेमी क्रिप्टो है। हेमी का मतलब आधे, ये बिल्कुल सुपरफिशियल में है। अगर ये पूरे क्रिप्टो होंगे तो क्या होगा, ये थोड़े और नीचे चले जाएँगे।
तीस, ये चौथी कैटेगरी है मतलब हेमी क्रिप्टो और क्रिप्टो मतलब ये थोड़े और नीचे होंगे। जो चौथी कैटेगरी है वो क्रिप्टो की हो गई, तीसरी अपनी हेमी क्रिप्टो की हो गई, दूसरी चैमियो की हो गई और पहली हो गई फेनेरोफाइट की। मतलब पंखा हो गया, फिर चमड़ी हो गई, फिर नीचे क्रायो वाले मतलब कोल्ड वाले हो गए। इसके बाद नीचे आते हैं, इन्हें बोलते हैं थीरोफाइट या कभी-कभी इन्हीं को टर्म यूज किया जाता है जियोफाइट। ये तो भयंकर वाले हैं, ये बोल रहा है हम तो भाई नीचे ही चले जाएंगे, हमसे ना हो पाएगा, कुछ भी छोटा भी हो जाए, ये बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है, तो ये बिल्कुल ज़मीन में चले गए, ज़मीन में चले गए, इन्हें बोल दिया आपने जियोफाइट। ठीक है, ये ये थीरोफाइट है, ये थीरोफाइट के साथ कैरेक्टर ये है कि ये बहुत ज़्यादा मात्रा में सीड वगैरह प्रोड्यूस करते हैं और सीड काफ़ी आसानी से सर्वाइव कर लेते हैं इनके। तो इन दोनों को थोड़ा अलग अलग करके लेके चलना है क्योंकि कई बार कन्फ्यूजन ना हो इनमें, जियोफाइट क्या है और थीरोफाइट क्या है। तो यहाँ पर आपको पांच कैटेगरीज हैं, एक है फेनेरोफाइट, कैमियोफाइट, हेमीक्रिप्टोफाइट, क्रिप्टोफाइट और थीरोफाइट। इनमें कुछ थोड़ा बहुत वेरिएशन हो सकता है, आपके जो नोट्स में दिया गया होगा वो बिल्कुल एग्जैक्टली सही होगा, तो आपको नोट्स के हिसाब से ही चलना होता है। आप क्योंकि जैसे आप कहीं जंगल में घूमने गए और आपको हज़ार पेड़ मिल गए, वहाँ हज़ार पेड़ को आपने कैटेगराइज किया, जैसे कि हज़ार पेड़ थे, आपने बोला वहाँ पर पचास परसेंट यानी कि पचास मिल गए कौन से, फेनेरोफाइट वाले, कुछ मिल गए कैमियोफाइट चमड़े वाले, कुछ किसी और कैटेगरी के मिल गए, कोई किसी और और कैटेगरी। तो आपको जो टोटल मिले थे उसको आपने इस टाइप से अपने जो मतलब अपना टेबल पाई चार्ट जो बनता उसके हिसाब से आपने इन्हें क्लासीफाई किया। तो इस टाइप से आप क्या कर रहे हो, ये बता रहा है कि कौन कितने परसेंटेज में है। अब ये क्या है, बायोलॉजी है, तो इसे बोलते हैं बायोलॉजिकल स्पेक्ट्रम। बायोलॉजिकल स्पेक्ट्रम का मतलब कि बायोलॉजी मतलब लिविंग थिंग, उसको एक बता रहा है स्पेक्ट्रम के कौन सा स्पेक्ट्रम कितने परसेंटेज बना रहा है, यानी कि किसका क्या परसेंटेज है। तो बायोलॉजिकल स्पेक्ट्रम भी किसने दिया है, रोंकियर ने। और ये जो क्लासिफिकेशन था पूरा लाइफ फॉर्म का, ये किसने दिया है, रोंकियर ने। अब इस पर एक क्वेश्चन देख लेते हैं, जैसे कि ये the term use by Ronchier to indicate relative percentage of species, तो उसे क्या बोलेंगे, तो वही वही है बायोलॉजिकल स्पेक्ट्रम अपना ये होगा कि किसी एरिया में गए और कौन सी स्पीसीज कितने हैं। बायोसिनोसिस अलग ही टर्म है, ये बायोसिनोसिस टर्म किसने दिया वो टर्म याद रखो। बायोटिक पोटेंशियल एक अलग ही बात है, ये बताता है कि कोई लिविंग थिंग है उसकी क्या पोटेंशियल है कि वो अपनी नई स्पीसीज को लेके आ जाए। बायोनॉमिक्स, ये इकोनॉमिक्स और इस टाइप की चीज़ें चलती रहती हैं।
दूसरा question, Ronchier law pertain to, Ronchier का जो कानून है वो किससे संबंधित है? वो डेंसिटी क्लास से संबंधित है, बेसल कवर क्लास से संबंधित है, फ्रिक्वेंसी क्लास से या एज क्लास से? तो अपन को क्या समझ में आया कि यहाँ और तो चीज़ें बैठ नहीं रही, यहाँ फ्रीक्वेंसी क्लास समझ में आ जाती है। फ्रीक्वेंसी क्लास कैसे समझ में आ गई? क्योंकि यहाँ पर हम यही बता रहा है पर, परसेंटेज की इसकी फ्रिक्वेंसी कितनी है, इसकी कितनी है, इसकी कितनी है बायोलॉजिकल स्पेक्ट्रम की। और बकाया की चीज़ें तो यहाँ रोंकियर से कुछ बैठ ही नहीं रही अपनी। डेंसिटी का कोई मुद्दा नहीं है, बेसल कवर का कोई मुद्दा नहीं है, एज क्लास का मतलब, तो यही चीज़ बैठ रही है, तो इसलिए अपने सी लगाया।